वेलो दोस्तो साइन्स फेक्टर्स चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज हम इस वीडियो में दिलिया के पाँच सबसे जहले सापों के बारे में बात करेंगे जानेंगे ये साप इंसानों के लिए कितने खतरनाक हो सकते हैं तो दोस्तो आप सभी इस वीडियो में बने रहें और हम इस वीडियो को स्टाथ करते हैं वैसे तो साप को देखके किसी के भी रोंप Jurandhy को जाते हैं लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं, दुनिए मेन हर सांप जहरिला नहीं होता, फूरी दुनिया में सांपों की लगबक, औरवबग 530 से ज्याधा फूर जाती हैं, लेकिन दोस्तों डाई जार में से सिर्फ दोसों साप ही सबसे ज़ादा जहरीले होते हैं तो चलिए दोस्तों इन दोसों साप में से जाते हैं पांच ऐसे साप जो सबसे ज़ादा जहरीले होते हैं नमर पांच इस्टरन ब्राउंड स्नेक ये सांप आम तोर पर अस्ट्रेलिया में पाया जाता है ये सांप इतना जारा जहरीला होता है इस बात का अंदाज आप ऐसे लगा सकते हैं इस सांप का जहर का 14 हजारवा अन्श भी अगर किसे इनसान को दे दिया जाए तो ये लगा लिजिए वो इनसान मौत के घात उतर जाएगा और इस सांप की सबसे ड्रावनी बात तो ये है ये सांप पेस्ट्रोलिया में इनसानों के घरों के आसपास सबसे जारा दिखता है औस्ट्रेलिया में सापों के काटने से सबसे आदा होने वाली मौतों के लिए ये साप जिम्मेदार है इस साप का एक छोटा बच्चा भी किसे इंसान को मौत के घात उतार सकता है इस साप को जब भी खतरा महसूस होता है तो ये साप अपने दुश्मन को पीछा करके काटता है और इसके काटे जाने पर इसका दुश्मन जो है दो से डाई गंटे में मर जाता है ये साप आम तोर पर खाली मौवमेंट होने पर ही काटता है अगर भविशे में आप सभी का सामना इस साम से हो तो सबसे बढ़िया उपाई इसे बचने का यही होगा कि आप लोग इसके सामने एकदम स्थिर खड़े रहे यह साम अपने आप ही चल जाएगा मुवमेंट होने पे यह साम जो है वापिस अटैक करता है इस साम को वेश्टन टैपन भी कहा जाता है यह साम पूरी दुनिया में सबसे जहरीले सामपों में से एक है यह साम इतना जहरीला होता है कि अगर किसी को एक बार काट ले तो उस इनसान की मौथ 30 से 45 मिट में हो जाती है और ये साप एक बार डसने पर इतना जहर छोड़ता है कि इसके उस जहर से सो लोगों की मौत हो सकती है अगर इस साप के नेचर की बात की जाए तो ये साप बहुती ज़्यादा शाय नेचर का होता है और बहुती ज़्यादा शांत रहना फसंद करता है ये साप ऐसे तो छेड़ा खानी होने पर ही काड़ता है लेकिन दोस्तों ये साप बहुती ज़्यादा ताकतवर होता है ऐसा इस साप के बारे में स्रोत किया गया है कि इसके शिकार में एक बार अगर कोई फज जाए तो उसका बचना लगबग ना मंकिन होता है ये साप बहुती ज़्यादा फुर्तीला होता है और पलग जपकते ही किसी भी शिकार को माड़ डालता है अगर रिसर्चरों की माने तो रिसर्चरों का ये कहना है ये साप जमीनी सापों में सबसे ज़्यादा ताकतवर साप है और सबसे जहरीला साप है और अगर इस साप के जहर की बात की जाए तो आप इसका अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं कि किंग कोबरा से इस साप का जहर 50 गुना चारा तेज है आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यह साप कितना ताकतवर है और कितना ज़ादा जहरीला है दूसरे सापों के मुकाबले इस साप में सुन्गने की शमता और देखने की शमता दोनों ही सबस्यादा तेज होती है नमबर 3, Death Adder ये साप बहुत ज़ादा ख़तरनाक साप होता है और ये साप आम तोर पर एस्ट्रोलिया और दूसरे देशों में भी पाए जाता है ये साप के बारे में ऐसा बोला जाता है कि ये साप अगर एक बार किसी को काट ले तो उसको लकुआ मार सकता है और इसके काटे जाने पर 5-6 गंटे में उस इंसान की मौत हो जाती है और ऐसा भी बोला जाता है कि अगर प्रॉफट ट्रीट्मेंट मिलने पे वो इंसान बच भी जाता है तो उसका सरीर जो है बाद में लकुआ मार देता है तो ये साप जो है बहुत ही यादा खतरनाक साप होता है और ये साप अपना पेट भढ़ने के लिए दूसरे साप को मार कर अपना पेट भढ़ता है चाहे वो साप कितने ही जहरीले क्यों ना हो नमबर दो रेटल स्नेक रेटल स्नेक ये साप बहुती ज़्यादा खतरनाक साप होता है ये साप आम तोर पर उत्री अमेरिका में पाया आता है इस साप के बारे में ऐसा बोला आता है कि ये साप अगर एक बार किसी इंसान को काट ले तो उस इंसान के उस हिस्से को ये पर्मनेंटली डेमेज कर देता है आप सभी को ये बात जानकर हैरानी होगी रेटल स्नेक के बच्चे बड़े रेटल स्नेक से काफ़े ज़्यादा जहरीले होते हैं इस साप के अगर हैट की बात की जाए तो ये साप 8 फिट तक होता है और इस साप का वेट 2 किलो से 4 किलो गराम तक होता है रेटल स्नेक के बच पे एक छला बना होता है ये जो छला होता है इस साप की पहचान जो है ये छला ही होता है इस चल्ले को देखके आप पता लगा सकते हैं कि ये एक रेटल स्नेक है इसी वज़े से इस साप का नाम रेटल स्नेक पड़ा हुआ है नमबर एक बेल्चर्ड सी स्नेक ये साप पूरी दुनिया का सबसे ज़्यादा जहरिला साप होता है इस साप के बारे में ऐसा बोला जाता है कि इस साप का जहर का एक मिली गराम जहर ही एक हजार से जारा इंसानों को मारने की समतार रखता है ये साप साउथ इस्टेशिया और नॉर्डर्ण ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है ये साप काफी यदा शाय नेचर का होता है और इंसानों से खुद ही काफी यदा दूर रहता है लेकिन दोस्तों कभी कभी मच्छवारे मचली पकटे टाइम इस साप को अपने जाल में फसा लेते हैं और बाद में इस साप के काटे जाने के शिकार बन जाते हैं तो दोस्तो आज मैंने आप सबी के साथ दुनिया के पांच सबसे खतरनाक सापों के इंफ्रमेशन शेयर करी है आप सबी अगर चाहे तो साइंस फेक्टरस फैमली के हिस्सा बन सकते हैं इसके लिए आप सबी को इस चैनल को सबस्क्राइब करना है और साथ में नॉटिफिक्शन वाले बैल आइकन को प्रेस करना है तो चली दोस्तो मिलते हैं आप सबी से नेक्स्ट वीडियो में